हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हेल्दी रेसिपी। अब हेल्दी कहने का मतलब क्या हुआ, ढेर सारी सब्जियाँ से बनाएंगे जो खाने में बहुत ही मज़ेदार और tasty लगती है और सभी को पसंद भी आती है। और यदि आपके घर में बच्चे हैं तो फिर वो तो शौक से खाएंगे, तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को हम बनाएंगे गाजर और खीरा से। उसके लिए क्या करना है, एक पीस खीरा लेना है और खीरा को छिलका मीन्स उतार लेना है, नहीं भी उतारेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे, कद्दूकस करना है। अब कद्दूकस करेंगे तो एकदम बारीक वाला ना ले, बारीक वाला करने से क्या होता है कि पता ही नहीं चलेगा कि खीरा डला हुआ है। और यदि मोटा वाला से थोड़ा सा करेंगे तो उसमें पता चलता है। तो खीरा तो ग्रेट हो गया है, आप देख सकते हैं। अब सेम प्रोसेस से गाजर को भी ग्रेट कर लेंगे। तो खीरा और गाजर दोनों को हमने ग्रेट करके रख लिया है। तो अब इसमें कटी हुई सब्जियां डालेंगे। तो सब्ज़ी में क्या है, एक प्याज, एक टमाटर, थोड़ा सा धनिया पत्ती और एक हरी मिर्ची मैं ली हूँ। देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हैं एकदम कलरफुल लग रहा है। सभी कलर की सब्जियां हैं और हेल्दी भी है। तो अब क्या करेंगे, दूसरी तरफ एक बाउल लेंगे, बाउल में दो चम्मच सूजी डालेंगे और साथ में ही एक चम्मच बेसन डालेंगे। बेसन डालने से टेक्सचर बहुत अच्छा आता है, इसीलिए डाल रहे हैं। तो देखिए हमने बेसन डाल दिया और सूजी। तो अब इसमें आधा कप गेहूं का आटा डालेंगे। गेहूं का आटा डालने से भी टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। और साथ में ही दो चम्मच चावल का आटा डालेंगे। अब इन चारों में से कुछ यदि आपके पास नहीं भी है ना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उसके बगैर भी बना सकते हो। गेहूं आटा तो सभी के घरों में रहता ही है, बेसन भी रहता है, सूजी भी रहता है, एक चावल आटा कंपलसरी नहीं है। तो अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, जो इस नाश्ते की जान है। साथ में ही डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा कलर अच्छा आए। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच कच्चा जीरा, आधा चम्मच कच्चा जीरा और काली मिर्च का पाउडर है, जो कि मैं एक डब्बे में बना के रखती हूँ। किसी भी सब्जी या फिर कुछ भी चीला वीला बना रहे हैं ना तो आप डाल सकते हो। तो अब इसमें आधा ग्लास पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगेगा, उसके बाद फिर से पानी डालना है, क्योंकि एक बार में पूरा पानी नहीं डालना है, पतला नहीं करना है, क्योंकि सब्जी इसमें डालेंगे ना तो सब्जी में नमक जब डालेंगे तो वो भी पानी छोड़ेगा। तो देखिए ये घोल बन के रेडी हो गया है। तो अभी काफ़ी ज़्यादा लग रहा है गाढ़ा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब पहले इसमें सब्जी डाल देते हैं। सब्जी डालने के बाद जैसा लगेगा ना कि है गाढ़ा, तो उसमें थोड़ा सा और पानी डाल देंगे।
तो अब एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए ये अभी बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है मिक्स होने के बाद, तो थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे कि हल्का सा ये घोल है बैलेंस हो जाए, बहुत गाढ़ा भी ना लगे और पतला भी ना। तो बस फिर इस तरह से डाल के मिक्स कर लेंगे। तो ये घोल बन के रेडी हो गया है। चम्मच से मैं आपको उठा के दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा हमने पतला नहीं किया है। तो चलते हैं फिर नाश्ता बनाने। तो नाश्ता बनाने के लिए क्या करेंगे, तवे की में बनाएंगे। तो तवे को थोड़ा सा तेल डाल के चिकना कर लेंगे। जो भी तवा है ना वो आप ले सकते हो, क्योंकि कोई भी तवा में आप बनाओगे ये चिपकता नहीं है, बहुत ही अच्छा बनता है। तो अब इसमें एक चम्मच घोल डालेंगे, घोल को इस तरह से फैला लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, मीन्स ये पतला होगा भी नहीं क्योंकि इसमें ढेर सारी सब्जियां डाली हुई है, लेकिन जब सीकेगा ना तो एकदम ये क्रिस्पी हो जाएगा। तो ऊपर का लेयर देखिए सेट हो गया है। तो आधा चम्मच इसमें तेल डालेंगे, तेल डाल के सीखने के लिए छोड़ देंगे। तो अब एक साइड सीख चुका है, अब इसे पलट लेते हैं। पलट के दूसरी साइड भी सेम ऐसे ही सेक लेंगे। बहुत ही अच्छा कलर आया है। तो एक साइड फिर से थोड़ा सा इसमें तेल डाल देंगे। दो से चार बूंद में आसानी से बन के रेडी हो जाता है, बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए ये नाश्ता बन के रेडी हो गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं, बाकी का भी सेम ऐसे ही बना के रेडी कर लेंगे। तो ये tasty और हेल्दी चीला बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हो एकदम सॉफ्ट मुलायम बना है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आज की ये रेसिपी, मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कि बहुत ही ज़्यादा ये नरम एकदम सॉफ्ट है। आप ठंडे में भी खाएंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। आप इसे ग्रीन चटनी, टमाटो केचप या फिर चाय, अचार किसी के साथ भी खा सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।